नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 9 जून 2022 गुरुवार का दिन है और ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष आज दशमी तिथि और नक्षत्र है हस्त। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह है पाँच बजकर बीस मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है कन्या राशि पर, यानी कि आपके स्वयं की राशि पे चंद्रमा गोचर कर रहे हैं। आज के जो अशुभ समय होगा वह शाम तीन बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज बहुत अच्छी खुशखबरी मिलेगी, क्योंकि आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। आज आपको कई क्षेत्रों से उपलब्धियां प्राप्त होंगी। चंद्रमा आपके चौथे भाव पे गोचर कर रहे हैं तो धन का भी लाभ होगा, साथ ही पारिवारिक जीवन में जो कुछ समस्याएं थी वो भी खत्म होंगी और नौकरी, बिजनेस, व्यापार, कारोबार का भी विस्तार कर पाएंगे और अच्छा खासा लाभ भी देखने को मिलेगा। आज आपको भीड़ भाड़ जाना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों चीज़ों की खरीदारी कर पाएंगे। कैरियर में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। आपके उच्च अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा। जो आपके बड़े अधिकारी हैं उनका सपोर्ट प्राप्त होगा। मिथुन राशि को आज आपको कई क्षेत्रों से आपको कामयाबी प्राप्त होगी, खुशखबरी प्राप्त होगी, प्रमोशन को लेकर और साथ ही पद प्रतिष्ठा मान सम्मान को लेकर, क्योंकि आज के दिन विशेष रहने वाला है। आज आपको अपने अधिकारियों का सपोर्ट और आपके कार्यों की सराहना देखने को मिलेगी, सुनने को मिलेगी। और आज आप अपने घर परिवार के लिए भी ज़्यादा से ज़्यादा समय देंगे और गुजारेंगे, क्योंकि आज घूमने फिरने से थोड़ा बचेंगे। आज मिथुन राशि को बहुत ही अच्छा दिन है, क्योंकि आज गुरुवार के दिन है, इसलिए वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने के लिए, संतान प्राप्ति के लिए आज हल्दी का दान जरूर करें, पीले वस्त्र का दान करें, चने की दाल का दान करें, केले में एक लोटा जल जरूर डालें, इससे आपको विशेष लाभ देखने को मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों आज आपको कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी, कार्यों में आज आपको सफलता प्राप्त होगी। आज बिजनेस, व्यापार, कारोबार का भी विस्तार कर पाएंगे। बिजनेस व्यापार में महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। जो कार्य अभी तक अधूरे थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ देखने को मिलेगा। अच्छे कार्यों में लाभ देखने को मिलेगा। आज आपके व्यापार की स्थिति मजबूत रहेगी। व्यापार में कोई महत्वपूर्ण आज आपको डील फाइनल देखने को मिलेगी और इसके सफलता से आज आपको लाभ भी देखने को मिलेगा। आज आपको मिथुन राशि के जातकों भागदौड़ भी करनी पड़ सकती है, मेहनत और परिश्रम भी करने पड़ सकते हैं। आज आपको इम्पोर्टेंट कार्यों की वजह से कहीं दूर दराज जाना पड़ सकता है और आज आपको एक्स्ट्रा धन लाभ भी हो सकता है, रुका हुआ फंसा धन पर प्राप्त हो सकता है, लॉटरी सट्टा से लाभ हो सकता है, जमीन प्रॉपर्टी से हो सकता है, रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए हैं तो विशेष उपलब्धियां भी प्राप्त होंगी। तो आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आज आपको अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए कई महत्वपूर्ण फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ आज आपको मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। अगर साझेदारी में कोई कारोबार चला रहे हैं तो पारदर्शिता और ईमानदारी के साथ बढ़ेंगे तो मिथुन राशि के अधिक से अधिक धन लाभ भी देखने को मिलेगा।
मिथुन राशि के जातकों, जो जितना कमाता था उससे अधिक धन लाभ आज देखने को मिलेगा और आज कोई महत्वपूर्ण फाइनेंशियल प्लानिंग करेंगे। आज ज़मीन प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, नए घर का निर्माण कर सकते हैं, गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं। तो आज आपको अपने घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करने का मौका भी मिलेगा, महत्वपूर्ण चीज़ें खरीद सकते हैं और सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। मिथुन राशि के जातकों आज अपने घर परिवार में यानी कि खुशियाँ भी प्राप्त करेंगे, क्योंकि आज आपके घर में शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। आज आपके घर परिवार में मांगलिक कार्यक्रम यानी कि शादी विवाह का आयोजन होता हुआ नजर आएगा और साथ ही साथ आज आपको अपने घर परिवार में कुछ कथा वार्ता भी सुनने को मिलेगी। माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा, पिताजी का सहयोग प्राप्त होगा, धन की स्थिति मजबूत रहेगी, व्यापार की स्थिति इससे मजबूत होगी और कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। जो कार्य अभी तक अधूरे थे, पड़े थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ देखने को मिलेगा। तो आज आपको मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा और बैंक से कोई लोन वगैरह भी आज आपको सुनने को मिलेगी। ये बहुत बड़ी अच्छी खुशखबरी होगी। इस लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में सुधार देखने को मिलेगा। तो व्यापार में भी तेजी देखने को मिलेगी, व्यापार में भी उपलब्धियां प्राप्त होंगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। घर परिवार में बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, छोटे भाई बहनों का प्यार मिलेगा। आज आप अपने रिश्तेदारों के यहाँ भी मेलजोल बना के रखेंगे और मिलने जुलने जा सकते हैं। दूर दराज की यात्राएं हो सकती हैं, यात्राओं के योग बन रहे हैं। ज़मीन प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई महत्वपूर्ण लाभ होगा। जिनका प्रारंभिक शिक्षा है उनके लिए कोई खास रिजल्ट आने के योग बन रहे हैं और रिजल्ट काफ़ी बेहतर होगा, आपके पक्ष में रहेगा। और साथ ही साथ आपको दाम्पत्य जीवन में भी खुशियां प्राप्त होंगी। संतान को लेकर बहुत अच्छी खुशखबरी प्राप्त होगी। संतान की कामयाबी और तरक्की से आपका मन काफ़ी हर्षोल्लासित रहेगा। संतान की उपलब्धियों से आपका मन काफ़ी यानी कि बेहतर होगा। कुछ महत्वपूर्ण कार्य पूरे होंगे। जो कार्य अभी तक अधूरे थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ देखने को मिलेगा। तो संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की मनोकामना पूरी होगी और आपकी जो अभी तक अधूरी कामना थी वो भी पूरी होगी और जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। मिथुन राशि को आज के दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आज आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करके ही दिन की शुरुआत करें, इससे आपको विशेष लाभ होगा। खासकर आज केले के पेड़ में एक लोटा जल और थोड़ी सी हल्दी, किशमिश और चने की दाल डाल के उसमें जरूर जल चढ़ाएं। इससे आपको संतान प्राप्ति और वैवाहिक जीवन में सुखमय जीवन जीने का मौका मिलेगा। अनेक प्रकार से लाभ भी देखने को मिलेंगे। मिथुन राशि के को आज भागदौड़ बनी रहेगी, लेकिन घर परिवार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय देंगे, जीवन साथी को समय देंगे, जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। आपसी मतभेद खत्म होंगे, आपसी जो मन मुटाव थे वो खत्म होंगे और अब जाकर कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अभी तक अधूरे पे अधूरे थे उनमें विशेष लाभ देखने को मिलेगा। तो आज मिथुन राशि के जातकों, आज आपको प्रेम संबंधों में मजबूती देखने को मिलेगी। लव लाइफ भी अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा। आज आपको अपने करीबी रिश्तेदारों से भी मेल मिलाप बना के रखेंगे, इससे भी लाभ होगा। और आज अपने लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट उपहार देने के सोच सकते हैं, शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं। उपहार स्वरूप या फिर शादी विवाह बर्थडे पार्टी में शामिल होने का मौका मिलेगा। आज आपको शिक्षा के क्षेत्र में सुधार देखने को मिलेगा। शिक्षा का स्तर काफ़ी उच्च रहेगा। शिक्षा में आज आपको लाभ भी मिलेगा और लिखाई पढ़ाई के मामले में काफ़ी बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। आज आपको पहले के मुकाबले बेहतर शिक्षा में सुधार होगा और साथ ही स्वास्थ्य बेहतर होगा। स्वास्थ्य को लेकर जो समस्याएं थी वह दूर होंगी और स्वास्थ्य यानी कि स्वास्थ्य बेहतर होगा और पुरानी बीमारियों से राहत मिलेगी। और कोई अगर पेट की समस्याएं, ज्वाइंट पेन की समस्याएं, सर दर्द थी, वो उसमें राहत भी देखने को मिलेगी। तो घर परिवार के लिए ज़्यादा समय देंगे और आज आपको समाज में मान सम्मान और लोकप्रियता हासिल होगी। आज राजनीतिक क्षेत्रों में विशेष लाभ देखने को मिलेगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ मिलेगा। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ देखने को मिलेगा। तो अच्छे कार्यों में भी उपलब्धियां प्राप्त होंगी। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उनको आज पूरा करने का प्रयास करेंगे। आज आप घूमने फिरने जा सकते हैं, दूर दराज की यात्राएं कर सकते हैं, बिजनेस, व्यापार, कारोबार या करियर से सिलसिले से आप यात्राएं कर सकते हैं। आज अपने घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करने के बारे में सोच सकते हैं। कुछ ऐसे कार्य पूरे करेंगे जो काफ़ी समय से पेंडिंग थे, अधूरे थे, उन्हें पूरा करने का आज आपको मौका मिलेगा। आज आप अपने यानी कि नौकरी में भी पदोन्नत के साथ साथ प्रमोशन के योग बनेंगे, बदलाव देखने को मिलेंगे, स्थानांतरण के योग बन रहे हैं। आज आपको यानी कि मित्रों को, करीबी रिश्ते को भी सहयोग प्राप्त होगा और आज आपको बैंकिंग के क्षेत्र से महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। लिखा पढ़ी के मामले में भी आज आपको सफलता प्राप्त होगी। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उनको आज पूरा करने का आज आपको मिथुन राशि को मौका मिलेगा। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर मैरून कलर और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन यानी कि 89% है। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, नए तो इसे यानी कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जय शनिदेव।